नमस्ते दोस्तों, मैं अंकुर आर्य आप सबका एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। आज जो सबसे महत्वपूर्ण खबर है वो तो है कुछ और, लेकिन जो बीच में एक घटना घटित हुई है जिससे कि सारा का सारा हिंदू और सिख समाज बहुत ज़्यादा आक्रोश में है, वो है चेंबूर मुंबई में जो इंदर सिंह जी के ऊपर हमला किया गया है सलीम सिद्दीकी और उसके तकरीबन डेढ़ सौ से 200 साथियों के द्वारा। और वो भी किस बात के ऊपर कि इंदर सिंह जी ने सिर्फ इतना कह दिया कि आप पब्लिक प्लेस में सिर्फ मास्क लगा लीजिए, मास्क लगा करके आप स्वयं भी सुरक्षित रहेंगे और लोग जो आपके आसपास है वो लोग भी सुरक्षित रहेंगे। लेकिन सैकड़ों साल जा चुके हैं, गुजर चुके हैं, इन लोगों का इतिहास नहीं बदला है। मैं वो वीडियो यहाँ पर नहीं दिखा सकता हूँ दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे लोग उस वीडियो को नहीं देख सकते हैं। जिस प्रकार से फेफड़े के ऊपर कट का निशान है, जिस प्रकार से सिर पूरा का पूरा फाड़ दिया गया है, वो जब दिल की तरह धड़कता है ना, तो उस टाइम हर के हर एक के बस का नहीं है उस घाव को देखना। लेकिन मैं कह रहा हूं कि सैकड़ों साल बीत चुके हैं, बात वहीं की वहीं है। आज फिर से पीठ पीछे से वार किया गया है, आज फिर से पीठ पीछे से सिर के ऊपर भी वार किया गया है। दिक्कत यह नहीं है कि खून बह गया, ये कौम जो है ये खून बहाने के लिए मशहूर रही हैं, इनकी पीढ़ियां गुजर चुकी हैं। लेकिन सबसे बड़ी जो समस्या है वो ये है कि पग के ऊपर आक्रमण किया गया। जी हाँ, जो सम्मान है सनातन का, जो सम्मान है सिक्खी का, उस पग के ऊपर जो आक्रमण किया गया है वो बिल्कुल भी बर्दाश्त के लायक नहीं है। और अब कल यदि इसके ऊपर कोई एक्शन का रिएक्शन हो जाएगा तो फिर लोग आ जाएंगे और कहेंगे कि जी हम तो मुसलमान हैं इसलिए हमारे ऊपर हमले हो रहे हैं। और यही अभी भी देखने में आ रहा है। जैसे ही रियाज नाइकू को ढेर किया गया वैसे ही तुरंत लोगों की प्रतिक्रियाएं आनी शुरू हो गई हैं कि वो तो डॉक्टर था, वो तो अलाना था, वो तो फलाना था, वो तो ढिमकाना था। योगी जी को मौत के घाट उतारने का, गोली मारने की धमकी देने वाला व्यक्ति जैसे ही पकड़ा गया, सोशल मीडिया पूरा का पूरा फैल गया कि मुसलमान होने की वजह से इनको ये सज़ा दी जा रही है। मुसलमान होने की वजह से ही सफूरा जरगर को जेल में डाला गया है, उसको तड़पाया जा रहा है। बहुत सारा सोशल मीडिया पर रायता फैलाया गया। कुछ लोगों ने मुझसे भी कहा, उसके पति के फोटो सामने आ गए, तुमने माफ़ी नहीं मांगी। मैंने कहा भाई पति की फोटो सामने आई, पति कहाँ है? अभी तक उसका पति सामने नहीं आया, पहली बात। दूसरी बात ये बताओ मुझे कि जो मेरी बहनों को डायरेक्ट मैसेज कर करके, एक बहन जिसका हमने उस वीडियो में जिक्र भी किया था, उन वीडियोस में जो हजारों मुल्ले जा जा करके उनको गालियां दे रहे हैं, सेक्सुअल हरासमेंट की उनको धमकियां दे रहे हैं, उन लोगों का क्या? क्या उन लोगों का कुछ भी नहीं? मैं देख रहा हूं कि बहुत सारे जो सोशल मीडिया पोर्टल्स हैं तुरंत ही तुरंत ही इसके बचाव में उतर आए हैं। लेकिन अगर मैं आज सच्चाई खोलने पर आऊं तो फिर क्या होगा?
दिल्ली की जामिया मिलिया इस्लामिया की कथित छात्रा सफूरा जरगर की रिहाई के लिए जबरदस्त कैंपेन चलाया जा रहा है। उसे मासूम गर्भवती महिला करार दिया जा रहा है, जिसे कथित रूप से रमजान के महीने में क्रूरतापूर्वक जेल में बंद रखा गया है। लेकिन सच ये है कि सफूरा जरगर के सिर पर दंगे भड़का करके 50 बेगुनाहों की जान लेने का आरोप है। कोई परचून की दुकान से संतरे वाली टॉफी चुराने का आरोप नहीं है उसके ऊपर। दिल्ली पुलिस ने 11 अप्रैल को बयान जारी करके बताया है कि 22 फरवरी की रात नागरिकता संशोधन कानून सीएए और राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर एनआरसी के विरोध में महिलाएं जाफराबाद मेट्रो स्टेशन के नीचे बैठ गई थी। दिल्ली पुलिस के हवाले से जानकारी मिली है कि उसी दौरान सफूरा भारी हिंसक भीड़ को लेकर वहां पर पहुंची थी और दिल्ली को दंगों की आग में झोंकने की वहां पर साजिश रच रही थी। इसके बाद दिल्ली में कई दिनों तक हिंसा होती रही और जिसमें लगभग लगभग 50 से अधिक लोगों की जान चली गई थी, जो कि सरकारी आंकड़ा है। सफूरा के खिलाफ आरोप इतने संगीन हैं कि दिल्ली हाई कोर्ट ने सफूरा की जमानत की याचिका उसकी अपील तक खारिज कर दी है। और उसको क्या बताया जा रहा है? ये मासूम है। हर औरत मासूम हो ऐसा जरूरी नहीं होता है। सफूरा के असली गुनाहों पर पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है। सफूरा के रिहाई के लिए पिछले कुछ दिनों से ज़बरदस्त कैंपेनिंग चल रही है। उसकी प्रेगनेंसी होने के, महिला होने के आधार पर उसकी रिहाई की अपीलें की जा रही हैं। उसकी रोती हुई का फोटो बहुत वायरल किया जा रहा है। लेकिन जहां जहां पर वो महिलाओं को, लोगों को भड़का रही थी, उन फोटोज को सामने नहीं लाया जा रहा है। लेकिन क्या महिला होने से सफूरा की हत्या की साजिश रचने का जो अधिकार है वो मिल जाता है उसको? सफूरा जरगर की साजिश की वजह से दंगों में जिन लोगों ने अपनी जानें गंवाई हैं, क्या उनका किसी तरीके का कोई मानवाधिकार नहीं है? क्या उन लोगों की जान इतनी सस्ती है? वामपंथी विचारधारा वाली हर समाचार संस्थान ने सफूरा जरगर के बारे में खूब खबरें छापी है, लेकिन दंगों में साजिशकर्ता होने की उसकी भूमिका को छिपाते हुए उसे विक्टिम और मासूम साबित करने की कोशिश की है। अब हम पूछना चाहते हैं कि क्या सच को छिपाना कोई गुनाह नहीं है? सफूरा जरगर का पति कौन है और वो कहां पर छिपा बैठा है? इस बात की अभी तक भी कोई प्रमाणिक पुष्टि नहीं हुई है। कुछ लोग गए हैं, जिस जिस प्रकार से आपने देखा होगा कि गीता विश्वास जाया करती थी, गंगाधर शक्तिमान की खबर लेकर के आता था, गीता विश्वास को देता था, वो छाप देती थी, लेकिन किसी को पता नहीं लगता था कि गंगाधर कौन है और शक्तिमान कौन है। हाल फिलहाल की स्थिति में यही सब बातें चल रही हैं। एक पति जिसकी पत्नी गर्भवती है, वो व्यक्ति बिल्कुल भी सामने नहीं आ रहा है। सफूरा का पूरा परिवार सामने आ चुका है। उसकी रिहाई के लिए हर एक तिकड़म लगाया जा रहा है। सफूरा की बहन समिया अपनी पहचान छिपाए बिना खुलकर के उसकी रिहाई के लिए ट्विटर पर कैंपेन चला रही है, लेकिन सफूरा का पति गायब है। उसे चिंता ही नहीं है कि उसकी पत्नी गर्भवती है और वो किस हाल में है, वह सामने आने तक के लिए तैयार नहीं है। न्यूज़ मीडिया में तरह तरह के रिपोर्ट आ रही हैं। कुछ समाचार संस्थान दावा कर रहे हैं कि उन्होंने सफूरा के पति से बातचीत की है, लेकिन वह सामने आने के लिए तैयार नहीं है। उसका कारण क्या है? कुछ लोगों ने कहा कि पुलिस जो है वो लॉकडाउन के बाद में उससे पूछताछ करेगी, लेकिन लॉकडाउन में तो हर गुनहगार को जेल में डाला जा रहा है, जिससे कुछ पूछताछ करनी है वो भी की जा रही है। मैंने बताया ना अभी, योगी जी को मारने की धमकी देने वाला व्यक्ति जो कि बिहार में है, उसको पकड़ करके लाया जाता है इतनी दूर से भी, लेकिन चार चार पांच पांच न्यूज एजेंसियां उसका इंटरव्यू ले चुकी हैं, लेकिन अभी तक वो सामने नहीं आया है। लिखित में इंटरव्यू आया सबका, वीडियो में अभी तक भी कोई इंटरव्यू नहीं आया है। और कहा बार बार यही जा रहा है कि उनका पति है और वो सामने आएगा। वो करण अर्जुन कब आएगा किसी को नहीं पता है। कुछ समाचार संस्थान जो हैं वो सफूरा के पति से बात करने का दावा कर रहे हैं, लेकिन ना तो उसका कोई नाम बता रहा है, ना ही उसकी कोई पहचान जाहिर करने के लिए तैयार है, और ना ही हमेशा की तरह कोई कागज़ दिखाए जा रहे हैं। आखिर कौन है सफूरा जरगर का कथित पति? उसे अपनी पहचान छिपाने की जरूरत क्यों पड़ रही है? क्या वो कोई आतंकवादी है? इस प्रकार की आशंकाएं भी खड़ी हो रही हैं। क्या इसके पीछे कोई बड़ी साजिश है या फिर पति बच्चे से पहले पहले पैदा किया जाएगा? इस प्रकार की शंकाएं भी पैदा हो रही हैं। वो कोई आतंकी है या फिर अपराधी है जो सबके सामने आने से घबरा रहा है? वो भी वो भी ऐसे संकट की घड़ी में जब उसकी गर्भवती पत्नी मुश्किल में फंसी हुई है। सफूरा के पति के बारे में जानने की इच्छा हर कोई रखता है, लेकिन सेलेक्टिव मीडिया सफूरा के पति की पहचान छिपाने में जी जान से जुटा हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रोपेगेंडा चलाने की कोशिश की जा रही है। 50 बेगुनाहों की मौत की जिम्मेदार सफूरा जरगर पर लगे आरोपों को छिपाते हुए इस मामले में अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार संगठन से लेकर के अल जजीरा तक को शामिल करने की कोशिश की जा रही है। आखिर इतने हाई लेवल की रणनीति बना कौन रहा है, जबकि सफूरा का कथित पति दावा कर रहा है कि उसे भारतीय कानून व्यवस्था पर पूरा भरोसा है, लेकिन दबाव अंतर्राष्ट्रीय मुस्लिम कंट्रीज तक का और वहां के मीडिया तक का बनाया जा रहा है भारतवर्ष के ऊपर।
अगर अपने देश की न्याय व्यवस्था पर इतना ही भरोसा है मेरे भाई, तो सफूरा के घर वाले घर का मुद्दा देश के बाहर उछालने की कोशिश में क्यों जुटे हुए हैं? सफूरा मामले को मध्य पूर्व देश के मीडिया संस्थान अल जजीरा ने तो मुद्दा ही बना लिया है, जिसने सफूरा को विक्टिम के तौर पर दर्शाते हुए उसके पक्ष में माहौल बनाने की भरपूर कोशिश कर दी है। लेकिन ये बात बेहद सफाई से छिपा ली जा रही है कि सफूरा पर दंगा भड़काने का आरोप है, जिसकी वजह से 50 मासूम लोगों की मौत हुई है। सवाल ये है कि इंटरनेट पर सफूरा के पक्ष में चलाने वाले जो कैंपेन का ऑर्गेनाइजर है वो कौन है? जब पुलिस का डंडा पड़ता है तो लोगों को अक्सर भारत माता की याद भी आने लग जाती है। पिछले कुछ दिनों से देश विरोधी प्रदर्शनकारियों ने भारत माता की आड़ लेनी शुरू कर दी है। सफूरा जरगर के मामले में भी यही चीज देखने में आ रही है। जो लोग कल तक सीता मैया को गाली देते थे वो लोग कह रहे हैं कि महिलाओं की अग्नि परीक्षा तो बहुत समय से ली जाती रही है, इतिहास इस बात का गवाह है, वही आज सफूरा के साथ में हो रहा है। लेकिन ये जो डबल स्टैंडर्ड होता है ये बहुत जल्दी पकड़ में आता है आजकल, इसलिए इससे बच करके रहना चाहिए लांडो। लेकिन ये कैसी भारत की बेटी है जो अपनी मातृभूमि को ही तोड़ना चाहती है? भारत माता का नाम लेना और उसकी आड़ में छिपना महज एक धोखा है और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। एक स्वनाम धन्य मीडिया संस्थान ने तो यहां तक का लिखा है कि सफूरा जरगर देश विरोधी प्रदर्शनों में शामिल ही नहीं थी, उसे तो निशाना बनाया जा रहा है। एक आर्टिकल लिख करके दावा किया जा रहा है कि सफूरा जरगर जामिया छात्रों के मीडिया कोऑर्डिनेटर होने की वजह से सिर्फ वहां पर प्रदर्शनों को देखने के लिए गई थी। लाल रंग से अंडरलाइन की गई लाइनों को आप जरा ध्यान से पढ़ लीजिए। अब जरा नीचे की फोटो देखिए, जिसमें सफूरा गले फाड़कर देश विरोधी नारे लगाते हुए दिल्ली पुलिस से धक्का मुक्की करते हुए दिखाई दे रही है। अगर ये तेवर प्रदर्शन करने वालों के हैं तो फिर भड़काने वाले और देश विरोधी दंगे करने वाले कैसे होते हैं? और ये तो सिर्फ कोऑर्डिनेटर थी, ये तो सिर्फ देखने के लिए गई थी, वहां पर ये तो सिर्फ देखने के लिए गई थी, तो इतना हो हल्ला क्यों? तो इन पिक्चर्स में आप खुद देख सकते हैं। हिंदू मुस्लिम का विभाजनकारी विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश भी यहां पर जारी है। सफूरा जरगर के मामले में एक बार फिर से वामपंथी मीडिया और इस्लामी कट्टरपंथी एक साथ दिखाई दे रहे हैं। वैसे तो भारतीय वामपंथी लगातार गंगा जमुनी तहजीब की दुहाई देते हैं, लेकिन जहां पर गुनाह सामने आने लगता है, देश विरोधी कट्टरपंथी तुरंत, एकदम तुरंत धर्मनिरपेक्षता का बाना उतार करके मजहबी आड़ लेने की भरपूर कोशिश करने लग जाते हैं, पूरी जुगत में जुड़ जाते हैं। सफूरा जरगर का पूरा मामला एंटी इस्लामिक बना करके पेश किया जा रहा है। सफूरा के देश विरोधी कृत्यों को छिपा करके विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश की जा रही है। ऐसा दर्शाया जा रहा है कि उसे मुस्लिम होने की वजह से निशाना बनाया जा रहा है। यही नहीं, सफूरा की प्रेगनेंसी को हथियार बना करके उसके देश विरोधी कुकृत्यों को छिपाने की भी कोशिश की जा रही है। सफूरा के बारे में कोई सहानुभूति पालने से पहले उसके गुनाह देखना बहुत जरूरी है। एक मासूम महिला के तौर पर सफूरा जरगर के प्रति सहानुभूति पैदा करने की भरपूर कोशिश की जा रही है, लेकिन मन में कोई गलत फहमी पालने से पहले उन 50 मासूम लोगों के बारे में सोचिए जिन्होंने सफूरा जरगर और उस जैसे देश विरोधियों की साजिश में फंस करके अपनी जान गंवा दी है। इसमें से 44 लोग तो बिल्कुल ही युवा थे जिन्हें अपनी पूरी जिंदगी अभी जीनी बाकी थी। आप यहां तक कि देखिए कि दो नाबालिग लोग भी इस भयावह दंगे की आग में जले थे। दिल्ली के भयावह दंगों के दौरान गुरु तेग बहादुर अस्पताल में लाए जाने वाले दो सौ अट्ठानवे गंभीर रूप से घायलों में से 202 लोग उनतालीस साल से कम उम्र के थे। इसमें से 28 तो नाबालिग थे। इन लोगों के शरीर पर दिल्ली दंगों के निशान अब ताउम्र रहेंगे। ऐसे में सफूरा जरगर जैसी साजिशकर्ता को बिना सजा दिए भला कैसे छोड़ा जा सकता है। साथ ही ये भी सोचिए कि अगर इन देश विरोधियों को भारत माता के टुकड़े करने का मंसूबा इनका कामयाब हो जाता तो हजारों लाखों माताओं बहनों का जीवन कितना घरा घना अंधेरा उसमें छा जाता। अगर इन देश विरोधियों के प्रति आपके दिल में जरा सी भी सहानुभूति उमड़ती है तो भारत विभाजन उन्नीस सौ सैंतालीस और 1989-90 में कश्मीरी हिंदुओं पर होने वाले जुल्मों को भी थोड़ा सा याद कर लीजिए। एक और झूठ इसमें बताया जा रहा है कि उनको पता ही नहीं था कि ये प्रेग्नेंट है, जबकि वो तीन महीने की प्रेग्नेंट है, उसी दिन बता दिया था जिस दिन इसको जेल में ले जाया गया था, और सबको पता था कि वो ऑलरेडी प्रेग्नेंट है। तब भी उसके ऊपर लगे हुए आरोप इतने ज़्यादा भयंकर हैं कि उसको छोड़ा नहीं जा सकता है। हम सभी भारतीय चाहते हैं कि सफूरा जरगर के मामले में जांच एजेंसियों और सरकार को कतई भी दबाव में नहीं आना चाहिए। प्रथम दृष्टया उस पर जो आरोप लगे हैं वो बेहद संगीन हैं, उसे किसी तरह से संदेह का लाभ देकर के नहीं छोड़ना चाहिए, बल्कि सफूरा जैसे मोहरों से पूछताछ करके देश विरोधियों के हर नेटवर्क को ध्वस्त करना चाहिए। और जितना भी अंतर्राष्ट्रीय मीडिया है उसके किसी भी प्रकार के रंडी रोने के ऊपर ना जा करके इस तरह के लोगों के ऊपर नकेल कसनी चाहिए। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरे संग बोले सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।